नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। इस बात पर विश्वास करते हुए लगातार अध्ययन करते रहें, विपरीत हालातों में अध्ययन करते रहें, सफलता एक दिन अवश्य मिलेगी, ये हम आपसे वादा कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए तपना होगा, त्याग करना होगा, किताबों से प्रेम करना होगा, घंटों आप लोगों को पढ़ना होगा, तब कहीं जाकर सफलता मिलेगी। हम जो अपने YouTube चैनल पर जिस मुहिम को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, वो मुहिम आप लोग जानते हैं कि स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान के पाठ्यक्रम में जो जो टॉपिक है उन टॉपिक के कुछ एमसीक्यू प्रश्न हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज के इस वीडियो में लगभग साठ सिक्सटी जो है एमसीक्यू प्रश्न अधिकार वाले टॉपिक के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि 15 से 20 प्रश्न आप लोगों को यूट्यूब पर भी इसके उपलब्ध करवाए जाए। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले ये सारे प्रश्न वो है जो कभी न कभी किसी न किसी एग्जाम में आ रखे हैं। वर्ष 2022 तक के प्रश्नों को हमने इसमें शामिल किया है, 2023 तक के प्रश्नों को भी कुछ प्रश्न तो 2023 के भी इसमें शामिल किए हैं। प्रश्न पर पहुंचने से पहले कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं आप लोगों के लिए है। यदि आप हमारी नई मुहिम में शामिल होना चाहते हैं, जो हमारे Telegram चैनल है Surendra Singh Rajpurohit political science के नाम से आप सर्च कर सकते हैं, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां आपको स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान से संबंधित एमसीक्यू प्रश्न के प्रैक्टिस के लिए प्रश्न आप लोगों को मिलेंगे। अब तक हम 500 प्रश्न उसमें भेज चुके हैं और भी हम इस प्रकार के प्रश्न भेजते रहेंगे। यदि आपको लिंक नहीं मिले तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको Telegram चैनल का लिंक दे दिया जाएगा। Eight two zero nine seven double four six two nine political academy नाम से इस नंबर को आप लोग सेव कर सकते हैं और इन नंबरों से आप लोगों को जो है आ, लिंक भेज दिया जाएगा। यदि आप Telegram चैनल से जुड़े ताकि और भी महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिलती रहेगी। यदि आप स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान से तैयारी करना चाहते हैं तो पॉलिटिकल एकेडमी परिवार में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से हमारा पॉलिटिकल एकेडमी ऐप को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जहां आप स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान से संबंधित DEMO क्लास और नोट्स भी आप लोग यहां आकर देख सकते हैं। अभी जिस दिन आप इस वीडियो को देख रहे हैं उस दिन की तो बात नहीं करूंगा, लेकिन जिस दिन इसको हमने अपलोड किया यूट्यूब पर उस दिन की बात करूं तो बैच नंबर पांच आप लोगों को मिलेगा, जिसमें राजनीति विज्ञान का पूरा पाठ्यक्रम करवाया जाएगा। इसकी विशेषता यह है कि इसी में आपको इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी कंप्लीट मिलेगी, इसी में आपको 5000 प्लस प्रश्नों के वीडियो हल मिलेंगे, इसी में आपको 50 टेस्ट भी मिलेंगे पार्ट वाइज, तो आप इससे जुड़ सकते हैं। ये फोर इन वन बैच है। इसके अलावा यदि आप स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान से तैयारी कर रहे हैं और फर्स्ट पेपर की भी तैयारी करना चाहते हैं तो भी आप पॉलिटिकल एकेडमी से इस बैच को आप लोग ले सकते हैं, जिसमें गणपत सिंह जी राजपुरोहित और उनकी पूरी टीम के द्वारा इस कोर्स को डिजाइन किया हुआ है। आप इससे भी जुड़ सकते हैं। आइए बिना विलंब किए हम अधिकारों के प्रश्नों पर कंटिन्यू चर्चा को जारी रखते हैं और पहला जो प्रश्न है वो आप लोग देखिए किस प्रकार का प्रश्न है। अधिकारों के संदर्भ में सत्य कथन को छांटिए कि कौन कौन से कथन इसके अंतर्गत क्या है, सही है। सबसे पहले अधिकार राज्य को कुछ खास तरीके से कार्य करने हेतु वैधानिक दायित्व सौंपते हैं। हमारे अधिकार राज्य के दायित्व बन जाते हैं, क्योंकि राज्य हमारे अधिकारों का हनन नहीं कर सकता है, तो अधिकार राज्य को कुछ खास तरीके से कार्य करने हेतु वैधानिक दायित्व सौंपता है, क्योंकि अधिकार नकारात्मक भी होते हैं और अधिकार सकारात्मक भी होते हैं। सकारात्मक अधिकार के तहत राज्य व्यक्ति के हितों के लिए कुछ कार्य करता, जैसे शिक्षा का कार्य है, रोजगार का कार्य, से बहुत से कार्य है, तो यह कथन बिल्कुल क्या है, सही है। अधिकार में यह मांग भी शामिल है कि राज्य को क्या नहीं करना है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि अधिकार नकारात्मक भी होते हैं। नकारात्मक अधिकार का मतलब है कि उस क्षेत्र में राज्य किसी प्रकार का हनन नहीं करेगा। तो अधिकार नकारात्मक और सकारात्मक दोनों प्रकार के होते हैं। कुछ ऐसे व्यक्ति के पास अधिकार है जिसमें कमी नहीं की जा सकती, राज्य उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही है। राज्य द्वारा निर्मित कानून बलपूर्वक लागू हो सकते हैं। आप लोग जानते हैं कि हमारी सरकार, हमारे जनप्रतिनिधियों को हमने चुनकर भेजा है और हमारी सरकार यदि बहुमत से कानून बना देती है तो उन कानूनों को लागू किया जा सकता है। यदि कुछ लोग उन कानूनों का पालन करने से इनकार भी करते हैं तो आप लोग जानते हैं कि फोर्स के द्वारा जो है उन कानूनों को लागू किया जाता है। कई बार जनता उन कानूनों का विरोध भी करती है, तो बिल्कुल ये कथन भी क्या है, सही है। अधिकार के लिए राज्य के साथ ही सामाजिक स्वीकार्यता भी आवश्यक है। देखिए, अधिकार बोसांके का बड़ा महत्वपूर्ण कथन है कि अधिकार व्यक्ति की वह दावे हैं, वह मांग है जिसे समाज स्वीकार करता है और राज्य उसको प्रभावी बनाता है, उसकी सुरक्षा करता है। आप इस कथन के बारे में जानते हैं, तो इस आधार पर यदि बात करें तो अधिकार के लिए सामाजिक स्वीकृति होना बहुत जरूरी है। तो अधिकार के लिए राज्य के साथ ही सामाजिक स्वीकार्यता भी आवश्यक है, यानी कि समाज उन्हें स्वीकार करता है और उसी को अधिकार के रूप में मान्यता समाज के द्वारा दी जाती है, क्योंकि नैतिक दावे ही अधिकार हो सकते हैं, हमारी स्वार्थ स्वार्थपूर्ण मांगे अधिकार का रूप नहीं ले सकती है। तो बोसांके का बड़ा महत्वपूर्ण कथन है कि राज्य उनको लागू करता है या उनका संरक्षण करता है, उसकी सुरक्षा करता है। तो इस स्थिति में चार के चार कथन आप लोगों के क्या है, सही है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से असिस्टेंट प्रोफेसर वर्ष 2020 का पेपर में प्रश्न था, निम्नलिखित में से किन विचारकों के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में संपत्ति की संस्था विद्यमान नहीं थी? इनकी संपत्ति के अधिकार को किसने प्राकृतिक अवस्था में संपत्ति के अधिकार की संस्था का अभाव माना था? आप लोग जानते हैं कि जॉन लॉक प्राकृतिक अधिकारों का जनक है। जॉन लॉक जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार की बात करता है। जॉन लॉक समानता के अधिकार को प्राकृतिक अधिकारों में शामिल नहीं करता, इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, क्योंकि यही विकल्प आता है। जीवन, संपत्ति और स्वतंत्रता के अधिकार की बात करता है जॉन लॉक। जॉन लॉक को हम प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का जनक मानते हैं, तो जॉन लॉक ने तो संपत्ति को बहुत महत्वपूर्ण माना है। लेकिन आप लोग इस बात को जानते हैं कि थॉमस हॉब्स ने संपत्ति के अधिकार को स्वीकृति नहीं दिया, संपत्ति के अधिकार की वो प्राकृतिक अवस्था में बात नहीं करता है। हॉब्स का तो यह मानना है कि प्राकृतिक जो अवस्था थी उसमें व्यक्ति का सबसे महत्वपूर्ण अधिकार था आत्मरक्षा, जीवन का, और उस जीवन की सुरक्षा के लिए, उस शक्ति के लिए वो किसी की संपत्ति छीन सकता था, किसी को मार सकता था, वो कुछ भी कर सकता था। प्राकृतिक शक्तियां का है प्राकृतिक अधिकार को थॉमस हॉब्स ने हम बात कर चुके हैं, नेचुरल जस्ट की संज्ञा वो देता है। तो हॉब्स प्राकृतिक संस्था को स्वीकार नहीं करता है, संपत्ति, संपत्ति की संस्था को स्वीकार नहीं मानता है और प्राकृतिक अवस्था में। और दूसरा रूसो, रूसो की जो प्रारंभिक प्राकृतिक अवस्था है उसमें संपत्ति का कोई अस्तित्व ही नहीं था, वो व्यक्ति को भद्र वनेचर के रूप में संज्ञा देता है। और रूसो तो कहता है कि सारी समस्याओं का जड़ ये निजी संपत्ति है, जिस दिन व्यक्ति ने जमीन के छोटे से टुकड़े पर अधिकार किया उस दिन से प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई, और इसी विषमता के कारण वो सामान्य इच्छा का निर्माण करके लोगों को वापस स्वतंत्रता का अधिकार देना चाहता है। रूसो की नजर में प्राकृतिक अवस्था में स्वतंत्रता का अधिकार सबसे महत्वपूर्ण था। तो प्रश्न है कि कौन से दो विचारक थे या कौन से विचारक है जो संपत्ति की संस्था को विद्यमान नहीं मानते प्राकृतिक अवस्था में, तो इसका आपके हो जाएगा थॉमस हॉब्स और रूसो। तो इस हिसाब से आपका उत्तर होगा एक और तीन। तो एक और तीन का मतलब है कि हॉब्स और रूसो जो है संपत्ति की संस्था को स्वीकार नहीं मानते, जबकि जॉन लॉक तो आप लोग जानते हैं कि, अ, जॉन लॉक संपत्ति के अधिकार का जनक कह सकते हैं हम, प्राकृतिक अधिकारों का जनक भी इसे कहा जाता है। अगला प्रश्न, <clears throat> यह भी असिस्टेंट प्रोफेसर वर्ष 2020 का है। निम्नांकित में से कौन से सिद्धांत नॉजिक के हकदारी के सिद्धांत का भाग है? रॉबर्ट नॉजिक ने अपना जो हकदारी का सिद्धांत दिया उसमें वो तीन सिद्धांत की बात करते हैं, जिसमें वो हस्तांतरण की बात करता है कि कोई भी व्यक्ति ने किसी से वैधानिक तरीके से किसी संपत्ति को हस्तांतरित किया तो उसका उसके ऊपर अधिकार होगा। तो यह हस्तांतरण का सिद्धांत ही हम इसको हस्तांतरण का सिद्धांत कह सकते हैं। दूसरा उसका कहना है कि यदि किसी व्यक्ति ने न्यायपूर्ण तरीके से संपत्ति का अधिग्रहण किया है, उसको प्राप्त किया है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, उसके ऊपर उसका हक होगा। और तीसरा, यदि किसी व्यक्ति ने गलत तरीके से भी संपत्ति ली है तो उसका परिशोधन हो सकता है। तो अन्यायपूर्ण संपत्ति का परिशोधन के सिद्धांत की भी वो बात करता है। हमने रॉबर्ट नॉजिक में बहुत डिटेल में इन बातों की चर्चा की और हल्की सी चर्चा हम लोगों ने इस टॉपिक में भी की है, इसलिए यह प्रश्न यहां पर लिया है। तो न्यायपूर्ण ये तीनों सिद्धांत तो रॉबर्ट नॉजिक से संबंधित है, जबकि अवसर की निष्पक्ष समानता का सिद्धांत, अवसर की समानता की बात, अवसर की उचित समानता की बात करते हैं जॉन रॉल्स। रॉबर्ट नॉजिक के उन सिद्धांतों में इसका उल्लेख नहीं है। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक, तीन और चार। तो एक, तीन और चार इनके विकल्प आप लोगों के कौन सा सही है? दो सही है। इन प्रश्नों के माध्यम से आप जान सकते हैं कि प्रश्नों की प्रकृति क्या रहती है एग्जाम में, लेटेस्ट प्रश्नों की प्रकृति क्या रहती है, ताकि आप पढ़ते समय इन बातों का ध्यान रखें कि कहां से प्रश्न उठ, उठ सकता है, कहां से प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न चौथा नंबर, अधिकारों के किस सिद्धांत में दावा किया गया है कि अधिकार अविभोज्य है, यानी कि जिसका अलग नहीं किया जा सकता अधिकारों को और इन्हें व्यक्ति से पृथक नहीं किया जा सकता। इनकी व्यक्ति से अधिकारों को पृथक नहीं किया जा सकता क्योंकि ये अंतर्भूत है, व्यक्ति में ही निहित है और इसकी पूर्ववर्ती समाज और राज्य से पहले, इनकी ये राज्य और समाज से पहले थे, तो राज्य और समाज के उद्भव से पहले प्राकृतिक अवस्था में अधिकारों की बात कौन से सिद्धांत के समर्थक करते हैं? वो अधिकारों को व्यक्ति को जन्मजात मानते हैं कि व्यक्ति के जन्म के साथ ही प्रकृति द्वारा उनको जो अधिकार प्राप्त होते हैं उनको राज्य भी छीन नहीं सकता है। तो बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत सरल प्रश्न है। ये नैसर्गिक अधिकारों का सिद्धांत जिसको हम कहते हैं प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत है, जो राज्य और समाज की उत्पत्ति से पहले ही अधिकारों को स्वीकार करता है। अगला, अधिकारों का बहुसांस्कृतिक दृष्टिकोण। बहुसांस्कृतिक दृष्टिकोण will Kymlicka, Bhikhu Parekh की हम लोग बात कर चुके हैं। बहुसांस्कृतिक दृष्टिकोण नहीं स्वीकार करता है कि किसको स्वीकार नहीं करते हैं ये बहुसांस्कृतिक दृष्टिकोण वाले नहीं स्वीकार करता। इसका मतलब चार विकल्प है तो एक ऐसा कथन है जो बहुसंस्कृतिवादियों के अनुसार सही नहीं है, बाकी सब सही है। वास्तविक समानता के लिए एक जैसा व्यवहार आवश्यक है। जबरदस्त आलोचक है ये तो इसके। बहुसंस्कृतिवादियों का कहना है कि सबके साथ एक जैसा व्यवहार नहीं किया जा सकता, कोई भी चीज सार्वभौमिक नहीं हो सकती है, क्योंकि अलग-अलग जातीय समूह, अल्पसंख्यक जो लोग हैं, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक जो लोग हैं, उन लोगों के अलग प्रकार के, आदिवासियों के, मूलवासियों के अलग प्रकार के अधिकार होते हैं। आप सबको एक ही तराजू में नहीं तोल सकते हैं। तो बहुसांस्कृतिक दृष्टिकोण वाले वास्तविक समानता के लिए एक जैसे व्यवहार को आवश्यक नहीं मानते हैं, तो नहीं स्वीकार करते हैं, इस बात को स्वीकार नहीं करते हैं। और आगे बढ़ के देख लेते हैं, सभी नागरिकों के साथ प्रामाणिक समानता का व्यवहार आवश्यक है। एक ऐसी समानता जो वास्तव में सब तक पहुंचनी चाहिए, सबको वो लाभान्वित होने चाहिए, और उसके लिए विभेद पूर्वक अधिकारों की बात ये करते हैं, विभेदीकृत अधिकारों की बात ये लोग करते हैं। आप लोग जानते हैं, हम चर्चा कर चुके हैं, तो बिल्कुल ये कथन सही है। वास्तविक समानता के लिए समाज के विविध समूहों के मध्य अंतरों का समायोजन आवश्यक है। समाज में विभिन्न प्रकार के समूह होते हैं, उन सभी समूहों को ध्यान में रखते हुए अधिकारों का वितरण होना चाहिए, तो उनके अंतरों को समायोजित करना जरूरी है। बिल्कुल बात सही है ये भी इनके अनुसार। सार्वभौमिक नागरिकता का विचार विभेद अंतता पर आधारित है। सार्वभौमिक नागरिकता का मैरियम यंग ने विरोध किया है। सार्वभौमिक नागरिकता का मतलब है कि सभी को एक जैसे नागरिकता और उसके तहत अधिकार दे दिया जाए। बहुसंस्कृतिवाद उसका विरोध करते हैं, वो कहते हैं कि सार्वभौमिक नागरिकता का विचार विभेद अंधता है। जो विभेद है, जो समाज में जो विभिन्नता है, उसके प्रति आंखें मूंद कर इन अधिकारों की बात करता, जो बिल्कुल गलत है। तो इन लोगों ने विभेदीकृत नागरिकता की बात कही है और आप लोग जानते हैं कि विभेदीकृत नागरिकता की, समूह विभेदीकृत नागरिकता की बात मैरियम, आयरिश मैरियम यंग करती है। इस बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो बिल्कुल आराम से प्रश्न आप लोगों के क्लियर हो जाना चाहिए, इसका उत्तर रहेगा एक नंबर। अगले प्रश्न की यदि हम बात करें, प्रत्येक राज्य को उसके द्वारा प्रदत्त अधिकारों से जाना जाता है। यह कथन किसका है कि प्रत्येक प्रत्येक राज्य को उसके द्वारा प्रदत्त अधिकारों के द्वारा जाना जाता है। यह कथन घुमा फिरा के किसका आ जाता है? लॉस्की का आ जाता है। इस बात का ध्यान रखना, अधिकारों में से लॉस्की के प्रश्न बहुत अधिक पूछे जाते हैं, तो वो ठीक से आप लोगों को ध्यान में रखना है। समूह विभेदीकृत अधिकार की बात तो करते हैं, ध्यान रखना विल किमली का, और समूह विभेदीकृत नागरिकता की बात करती है मैरियम यंग। ये दोनों आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान में रखना है। तो इन्होंने कहा कि सार्वभौमिक नागरिकता का विचार विभेद अंधता पर आधारित, बिल्कुल बात सही है। सार्वभौमिक नागरिकता अंधता पर आधारित है, जो विभेद को स्वीकार नहीं करता है। विभेद को स्वीकार करने वाली नागरिकता तो होगी समूह विभेदीकृत नागरिकता, समूह विभेदीकृत नागरिकता जिसके समर्थक कौन है? आयरिस मैरियम यंग है। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। फ्रांसीसी और अमेरिकी क्रांतियां किस धारणा का समर्थन करती? वो प्राकृतिक अधिकारों की धारणा का समर्थन करती है। और यही कारण है कि एडमंड बर्क जो कि ऐतिहासिक अधिकारों का समर्थक था, उसने फ्रांसीसी क्रांति का आलोचना की, क्योंकि प्राकृतिक अधिकारों को स्वीकार करती है और प्राकृतिक अधिकारों को उसने अराजकता का पाचन का, अराजकता की धारणा कहकर भी उसने आलोचना की है। तो प्राकृतिक अधिकार पर आधारित है फ्रांसीसी और अमेरिकी क्रांतियां। इनका मानना है कि अधिकार व्यक्ति के पास जन्मजात होते हैं और उन अधिकारों से उनको वंचित नहीं किया जा सकता है। निम्न में से कौन सा नकारात्मक और सकारात्मक अधिकार के विचार के बारे में सच है? इसका मतलब है कि इन चार में से एक कथन सही है नकारात्मक और सकारात्मक अधिकार के संदर्भ में। हमने अधिकारों का विभाजन भी किया, नकारात्मक अधिकार किसको कहते हैं, सकारात्मक अधिकार किसको कहते हैं। नकारात्मक अधिकारों में कर्तव्य शामिल होते हैं? नहीं, नकारात्मक अधिकारों में कर्तव्य शामिल नहीं होते हैं। नकारात्मक अधिकार तो गैर हस्तक्षेपवादी होते हैं, जिसमें राज्य हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, जबकि सकारात्मक अधिकारों में गैर हस्तक्षेप नहीं। यह बिल्कुल उल्टा दे दिया। सकारात्मक अधिकार में कर्तव्य शामिल होते हैं, नकारात्मक अधिकार में गैर हस्तक्षेप शामिल होता है। तो बिल्कुल क्या हो गया, गलत हो गया। दोनों नकारात्मक और सकारात्मक अधिकारों में कर्तव्य शामिल होते हैं? नहीं, कर्तव्य केवल सकारात्मक अधिकारों में शामिल होते हैं, नकारात्मक अधिकारों में कर्तव्य शामिल नहीं होते हैं। नकारात्मक अधिकार अधिकार नहीं होते, क्यों नहीं होते भाई? नकारात्मक अधिकार भी तो अधिकार होते हैं। जीवन का अधिकार है आर्टिकल 21 के तहत हम लोगों को, आपातकाल के दौरान भी उसको निलंबित नहीं किया जा सकता। 44 अमेंडमेंट 1978 में यह प्रावधान कर दिया गया। जबकि सकारात्मक अधिकार अधिकार होते हैं, हाँ सकारात्मक अधिकार अधिकार होते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन नकारात्मक भी अधिकार होते हैं, यह कथन भी गलत है। तो स्वाभाविक है इसका उत्तर आप लोगों के ये हो जाएगा कि नकारात्मक अधिकारों में गैर हस्तक्षेप शामिल होता है, जबकि सकारात्मक अधिकार में कर्तव्य शामिल होता है। बहुत ठीक से इनको पढ़ना होता है, आराम से ऐसे प्रश्नों को आप लोग हल कर सकते हैं।
यूपीएलटी में वर्ष 2018 में प्रश्न पूछा गया था, बड़ा ज़बरदस्त प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं, इसका मतलब चार है, तीन सुमेलित है और एक सुमेलित नहीं है। प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत यह कहता है कि अधिकार राज्य के पूर्व है, अधिकार समाज के पूर्व है और बिल्कुल सुमेलित है। अधिकारों का वैधानिक सिद्धांत कहता है कि अधिकार राज्य की देन है। बैंथम लिखते हैं कि अधिकार अधिकार विधि की देन है, कानून की देन है, तो उस बात को स्वीकार करते हैं कि अधिकार विधि व केवल विधि की, विधि का फल है, विधि का परिणाम है। तो बिल्कुल ये बात भी सही है कि अधिकार राज्य की कृति है, राज्य है तो अधिकार है और राज्य द्वारा निर्मित कानूनों से ही व्यक्ति को अधिकार प्राप्त होते हैं। अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत कहता है कि अधिकार परंपराओं, इतिहास, वंशानुगत इन चीजों पर निर्भर है। राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था का यह समर्थन करते हैं, तो अधिकार परंपराओं की उपज है, यह कथन भी सही है। तो स्वाभाविक है कि यह सुमेलित नहीं है कि अधिकारों का जो यथार्थवादी सिद्धांत, वैसे यथार्थवादी सिद्धांत की हम अंतर्राष्ट्रीय सिद्धांत में हम लोग बातचीत करते हैं कि अधिकार मनुष्य की शक्ति है, तो ये इसमें बिल्कुल सही नहीं है। तो ये इसका उत्तर आप लोगों की हो गया। तो इस प्रकार के प्रश्न पढ़ने से आप लोगों की प्रैक्टिस होगी। जितने प्रश्न टॉपिक पढ़ने उसके बाद में प्रश्नों को हल करना होता है, आपको यह पता चल जाए कि कितने प्रश्न हमने जो पढ़ा उसमें से आ रहे हैं और हम उनको हल कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, हमारी इतनी समझ विकसित हुई है अथवा नहीं हुई है। प्रैक्टिस के लिए बहुत अधिक आप लोगों के लिए जरूरी है। अगला प्रश्न, अधिकार वह दावा है, बड़ा प्रसिद्ध कथन है, अधिकार वह दावा है जिसे समाज स्वीकार करता है और राज्य लागू करता है। आँख बंद करके ऐसे प्रश्न हल होने चाहिए बोसांके, और ये यदि कथन भी आप लोगों को याद नहीं है, इसका मतलब आपकी तैयारी ठीक से नहीं है। अधिकारों के ऐतिहासिक सिद्धांत की मूल विशेषता क्या है? राज्य परंपराओं की देन है, यानी कि राज्य परंपराओं की देन है और परंपराओं से ही जो है अधिकार निर्मित होते हैं। जब लंबे समय तक परंपराएं जो है समाज के अस्तित्व में रहती है तो फिर जो है परंपराओं के तहत उन अधिकारों का निर्माण हो जाता है। एडमंड बर्क इसका बहुत बड़ा समर्थक है। किसने कहा अधिकार विवेक पर आधारित वो मांगे जिसे समाज मान्यता देता है और राज्य द्वारा लागू किया जाता है। वही कथन किसका है? बोसांके का है। थोड़ा सा इधर उधर हो गया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मूल भावना जो बोसांके का कथन है उसी का कथन है कि अधिकार विवेक पर आधारित वो मांगे। अविवेकपूर्ण मांग कभी नहीं हो सकती है। अधिकार, अधिकार स्वार्थ की मांग कभी नहीं हो सकती है। वो व्यक्ति की ऐसी मांग है जो नैतिक है, जिसे समाज स्वीकार करेगा। समाज कभी स्वार्थपूर्ण मांगों को स्वीकार नहीं करेगा और राज्य उसको लागू करेगा। प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत एक भाग है किसका? प्राकृतिक अधिकारों का जो सिद्धांत है वो सामाजिक समझौते सिद्धांत का भाग है, क्योंकि सामाजिक समझौतावादी जितने भी हैं इन सबने कहा है कि राज्य की उत्पत्ति से पहले प्राकृतिक अवस्था थी और प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक अधिकार की बात होती है। तो सीधा सा इसका उत्तर हो जाएगा एक मिनट, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत एक भाग है, बिल्कुल सामाजिक समझौते सिद्धांत का क्या है, भाग है। ये चीजें कंटिन्यू जब टॉपिक को हम पढ़ते हैं, हम वेस्टर्न थिंकर की बात कर चुके हैं, हमने हॉब्स, लॉक, रूसो में इन चीजों को ठीक से समझा कि किस प्रकार से उन्होंने प्राकृतिक अवस्था और सामाजिक समझौते के द्वारा, अ, सिविल सोसाइटी का निर्माण किया। मानव अधिकारों की धारणा की निम्न में से किस एक परिप्रेक्ष्य में आलोचना की जाती है? मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 10 दिसंबर 1948 को की गई हमारे संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा के द्वारा। सार्वभौमिक अधिकार, सार्वभौमिक यानी जो पूरी दुनिया में लागू होने वाले प्रत्येक व्यक्ति को मानव को मानव होने के नाते जो अधिकार प्राप्त होते हैं उनको हम सार्वभौमिक अधिकार कहते हैं। लेकिन इन सार्वभौमिक अधिकारों की कई लोगों ने विवाद का विषय बनाया। नारीवादियों ने कहा, आलोचना की, बहुसंस्कृतिवादियों ने आलोचना की इसकी, अफ्रीकन लोगों ने आलोचना की, एशियाई मूल्य के द्वारा आलोचना की गई, तो बहुत से लोगों के द्वारा इसकी आलोचना की गई, समुदायवादियों के द्वारा इसकी आलोचना की गई। इन सब का कहना है कि अधिकार सार्वभौमिक कभी भी नहीं हो सकते हैं। तो इस आधार पर, सार्वभौमिकता के आधार पर इन, इनकी आ, क्या की गई, आलोचना की गई थी। पंथ निरपेक्षता के द्वारा नहीं की गई, व्यक्तिवाद के आधार पर भी आलोचना नहीं की गई, सांस्कृतिक पहचान के आधार पर भी आलोचना नहीं की गई। एक जो मानवाधिकारों में जो सार्वभौमिक मानवाधिकार की जो बात है उसको लेकर सबने इसकी आलोचना की। हमने टॉपिक में बहुत डिटेल में इसके बारे में चर्चा की है। यह किसका कहना है कि फ्रांस की क्रांति व्यक्ति अमूर्त अधिकारों पर आधारित थी, जबकि अंग्रेजों की क्रांति अंग्रेजों के परंपरागत अधिकारों पर आधारित थी। एडमंड बर्क कहेगा। हमने थॉमस पेन और एडमंड बर्क के विवाद के बारे में चर्चा की, जिसे पेन बर्क विवाद के नाम से जाना जाता है। थॉमस पेन प्राकृतिक अधिकारों का समर्थक है, एडमंड बर्क ऐतिहासिक अधिकारों का समर्थक होने के नाते वो इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति का समर्थन करता है और फ्रांस की राज्य क्रांति की आलोचना करते हुए वो कहता है कि फ्रांस की क्रांति अमूर्त अधिकारों पर आधारित है, क्योंकि वो प्राकृतिक अधिकारों, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, वह प्राकृतिक अधिकारों की बात करता है और ये कहता है कि प्राकृतिक अधिकार काल्पनिक है, अमूर्त है, जबकि अंग्रेज क्रांति, इंग्लैंड में जो गौरवपूर्ण क्रांति हुई उसमें परंपरागत अधिकारों पर बल दिया गया था। यह एडमंड बर्क का कथन है, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। कब पूछा गया था देख लीजिए, 2003 का है। एडमंड बर्क किस सिद्धांत के समर्थन करते हैं? ऐतिहासिक सिद्धांत के। अधिकार कानूनों का तथा केवल कानूनों का फल है। कौन कहता है? अभी मैं ये बात कर चुका हूं। अधिकार विधि व केवल विधि का फल है। बेंथम ये बात करते हैं, बिना कानूनों के कोई अधिकार नहीं है, कानूनों के खिलाफ कोई अधिकार नहीं है, कानूनों से पहले कोई अधिकार नहीं हो सकता है। बेंथम ने प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत की आलोचना की। बेंथम ने प्राकृतिक अधिकारों को अराजक भ्रम कहा। बेंथम ने उनको बहुत से शब्दावलियों के माध्यम से उसकी आलोचना की गई प्राकृतिक अधिकारों की बेंथम के द्वारा। लॉक के प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना बेंथम ने की। बेंथम का मानना है, क्योंकि चूंकि बेंथम उपयोगितावादी है, समाज कल्याण सिद्धांत से संबंधित है, बेंथम का कहना है कि राज्य और समाज से पहले अधिकारों की कल्पना करना मूर्खतापूर्ण बात है, इसलिए उन्होंने प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना की। इसलिए वो कहते हैं कि अधिकार कानूनों तथा केवल कानूनों का फल है और राज्य के बिना कानून कौन बनाएगा।
तो आ, अधिकार कानूनों तथा केवल कानूनों का फल है, बिना कानूनों के कोई अधिकार नहीं हो सकता। इनकी प्राकृतिक अधिकार नाम की कोई चीज हो ही नहीं सकती है। कानूनों के खिलाफ कोई अधिकार हो नहीं सकता है और कानूनों से पहले भी कोई अधिकार नहीं हो सकता है। इनकी प्राकृतिक अधिकार केवल थोथी बातें हैं, काल्पनिक बातें हैं। किसका कथन है? बेंथम का कथन है। बड़ा अच्छा प्रश्न बनता है बेंथम में से ये, और कई एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है। अगला, निम्नलिखित में से किसने अधिकारों के निजी और सार्वजनिक अधिकारों में विभाजित किया? हमने जब महत्वपूर्ण शब्दावलियों की बात की थी तो उसमें हमने देखा था कि हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा था कि अधिकार दो प्रकार के होते हैं, एक निजी अधिकार और दूसरे सार्वजनिक अधिकार। तो ये कथन आपके हो जाएगा हर्बर्ट स्पेंसर का। अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत तो आप लोग जानते ही हैं, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत है। अधिकार का आदर्शवादी सिद्धांत अधिक महत्व देता है। आदर्शवादी जो सिद्धांत है वो आंतरिक विकास को महत्व देता है, क्योंकि आदर्शवादी सिद्धांत के समर्थक कौन है? एडमंड सॉरी एमुनल कांट और टी एच ग्रीन, और दोनों आदर्शवादी विचारक है और ये नैतिक विकास पर बल देते हैं, आंतरिक विकास पर बल देते हैं। ग्रीन का ने तो यहां तक कहा है कि अधिकार व्यक्ति के आंतरिक विकास की बाह्य परिस्थितियां हैं, तो आप लोग आराम से इस विकल्प की तरफ जा सकते हैं कि आंतरिक विकास को आदर्शवादी सिद्धांत वाले अधिक महत्व देते हैं, नैतिकता को, मानव गरिमा को बहुत अधिक महत्व देते हैं। प्रत्येक राज्य उन अधिकारों से जाना जाता है जिसकी वह व्यवस्था करता है। स्वाभाविक ये कथन किसका होगा? लॉस्की का कथन होगा। ये लॉस्की के कथन बड़ा प्रसिद्ध है और बहुत बाहर पूछा जाता है, अलग-अलग तरीके से इसको पूछा जाता है, तो इसका थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान रखना है। अधिकार वास्तव में सामाजिक जीवन की वह परिस्थितियां जिसके बिना आम तौर से कोई व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का श्रेष्ठतम विकास नहीं कर सकता है। लॉस्की ने कहा था कि अधिकार वह परिस्थितियां हैं जिसके अंतर्गत रहते हुए व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का विकास कर सकता है, बिना अधिकारों के व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास संभव नहीं है। तो यह कथन भी आपके किसका है? हेरोल्ड जे लॉस्की का कथन है। कौन यह मानता है कि अधिकारों का वास्तविक संरक्षण जनमत होता है? तो यह थोड़ा सा एक नया प्रश्न है, वर्ष 2008 में यूपीएससी में पूछा गया था, हमने कहीं पर भी इसकी चर्चा नहीं की, इसलिए मैं इस चीज को यहां पर लेकर आया कि यह तथ्य भी आप लोगों को ध्यान में रखना है कि गवर्नर ने कहा है कि अधिकारों का वास्तविक संरक्षण जनमत होता है, क्योंकि जनता का ही वो मत होता जिसके तहत वो अपने अधिकारों की रक्षा करती है, सरकार उन अधिकारों का ख्याल रखती है, उनकी रक्षा करती है, उनका हनन नहीं करती, क्योंकि उनको पता है कि जनता जवाब दे देगी जनमत के माध्यम से। सूची एक और सूची दो में सुमेलित कीजिए, सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूट से कीजिए। कूट वाले प्रश्न, कथन कारण वाले प्रश्न, मिलान करने के प्रश्न, कथन वाले, ये सारे प्रश्न आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए है। आप लोगों को पता तो चले कि प्रश्न बनते कैसे हैं। अब ये प्रश्न इस प्रकार से बनते तब आप चीजों को पढ़ते समय ध्यान रखोगे कि यहां से प्रश्न बनता है। अधिकारों के सिद्धांत और उनके समर्थक। अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत चूंकि नैतिक विकास की बात करता है, आंतरिक विकास की बात करता है, तो इसके संदर्भ में हम बात करते हैं टी एच ग्रीन और एक आ जाता है आपके कौन, एमुनल कांट, ये दोनों। तो पहले में चार, तो ये वाला इसके अंतर्गत आ गया। अधिकारों का नैसर्गिक यानी प्राकृतिक सिद्धांत का जनक, प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का जनक जॉन लॉक।
अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत आते ही आपको एक ही नाम याद आना चाहिए, एडमंड बर्क। और अधिकारों का वैधानिक सिद्धांत जिसकी शुरुआत तो थॉमस हॉब्स के द्वारा की गई, लेकिन जेरेमी बेंथम, ऑस्टिन वगैरह इसी से जुड़े हुए हैं, तो चार नंबर विकल्प आप लोगों के सही है। किसने कहा नागरिक को काम का अधिकार है? जब लॉस्की के हमने अधिकारों के बारे में हम लोगों ने लॉस्की के अधिकारों के बारे में जब हमने बात की, तब वो विशेष अधिकार बताते हैं और लॉस्की कार्यात्मक सिद्धांत की बात करता है, सेवाधर्मी राज्य की बात करता है, वो काम के अधिकार को महत्वपूर्ण मानता है व्यक्ति के लिए, तो काम के अधिकार की बात कौन करता है? लॉस्की करता है। लॉस्की जो है कहता है कि नागरिक को काम का अधिकार है, उसे अस्तित्व के साधनों के अभिगमन से वंचित करने का आशय है, उसे उस चीज से वंचित करना जो उसके व्यक्तित्व के विकास को संभव बनाती है। तो व्यक्ति काम करके ही, क्योंकि काम व्यक्ति का एक महत्वपूर्ण रोजगार, महत्वपूर्ण पहलू है जिसके माध्यम से उसके व्यक्तित्व के विकास पर उसका काफी प्रभाव पड़ता है। ऐसी स्थिति में काम से व्यक्ति को आप वंचित कर रहे हो, इसका मतलब उसके व्यक्तित्व के विकास में ही आप बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। तो यह कथन आपके किसका हो गया? लॉस्की का हो गया। निम्न में से कौन सा कथन सही समझा जा सकता है? अधिकार व्यक्ति की शक्ति का दूसरा नाम है? नहीं। समाज के बिना भी अधिकारों का अस्तित्व संभव है? नहीं। समाज के बिना अधिकारों का, समाज के बिना भी अधिकारों का अस्तित्व संभव है? नहीं, संभव नहीं है। अधिकार ईश्वर की देन है? नहीं, अधिकार ईश्वर की देन नहीं है। एक सही ढंग से यदि हम बात करें तो अधिकार एक ऐसा दावा है जिसको समाज मान्यता देता है और राज्य लागू करता है, और एक किसका कथन है? बोसांके का कथन है। तो यह कथन इसके अंतर्गत सही होगा। अंतिम विकल्प तक आप लोगों को जाना चाहिए। किसने कहा कि नागरिक को कार्य करने का अधिकार है? नागरिक को कार्य करने के अधिकार की बात कौन करेगा? लॉस्की करेगा, हेरोल्ड जे लॉस्की करेगा, बात कर चुके हैं। निम्नलिखित में से किस एक ने प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन नहीं किया? प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन कौन नहीं करेगा? पेन तो प्राकृतिक अधिकारों का बहुत बड़ा समर्थक है, मिल्टन भी है, वॉल्टेयर भी है। कौन समर्थन नहीं करता है? सिजविक समर्थन नहीं करता है। इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे। तो चार नंबर विकल्प आप लोगों के सही हो जाएगा। किसने कहा वास्तविक अधिकारों का सिद्धांत एक बकवास है? यह कथन किसका है? यहां वास्तविक अधिकारों की जगह शब्द हो जाना चाहिए था प्राकृतिक अधिकार। इसको आप लोग प्राकृतिक अधिकार कर सकते हैं। प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत एक बकवास है। कौन कहता है ये? जेरेमी बेंथम कहता है। कौन सा एक सामाजिक अधिकार नहीं है? तो देखिए सामाजिक अधिकार कौन सा नहीं है, सीधा निकल जाएगा। मत देने का अधिकार कैसा है? राजनीतिक अधिकार है, बाकी शिक्षा का अधिकार, जीवन का अधिकार, समानता का अधिकार, ये जो है सामाजिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं, सामाजिक और अधिकार के अंतर्गत आते हैं। राजनीतिक अधिकारों में किसे सम्मिलित नहीं किया जा सकता है? मतदान को सम्मिलित करेंगे, चुनाव लड़ने की बात को शामिल करेंगे, सरकार का विरोध भी कर सकते हैं। काम पाने का अधिकार आर्थिक अधिकारों के अंतर्गत आता है। तो अधिकारों के प्रकार भी आपको पता होने चाहिए कि कौन से प्रकार में कौन से अधिकार आएंगे। समाज के विरुद्ध अधिकार परस्पर विरोधी अभिव्यक्ति है, यानी कि समाज के विरुद्ध कोई अधिकार नहीं हो सकता, यह कथन है टी एच ग्रीन का। समाज के विरुद्ध अधिकार परस्पर विरोधी अभिव्यक्ति, ये बात कौन करता है? टी एच ग्रीन करता है, क्योंकि आदर्शवादी और समाज और राज्य को काफी महत्व देते हैं। कथन, स्वतंत्रता और समानता दोनों लोकतंत्र के आधार स्तंभ है। बिल्कुल बात सही है। क्यों? क्योंकि दोनों का संबंध व्यक्ति के सर्वांगीण विकास से है। तो कथन भी सही है और कारण भी सही है और व्याख्या भी हो रही है, तो इसका हो जाएगा आप लोगों के एक। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा एक सुमेलित है? सही सुमेलित कौन सा है? संक्षिप्त राज्य अधिकारों को निर्मित नहीं बल्कि मान्य करता है, यह कथन लॉस्की का नहीं है। राज्य द्वारा मान्य मांगे ही अधिकार है, नहीं, यह कथन बेंथम का नहीं है। बेंथम तो कहता है कि अधिकार केवल और केवल विधि विधि का ही फल है। अधिकार राज्य द्वारा मान्य और प्रभावी की गई मांगे नहीं, बोसांके का कथन है कि अधिकार व्यक्ति की वह मांग है जो जिसे समाज स्वीकार करता है, राज्य लागू करता है। चौथा, अधिकार इस तथ्य से उत्पन्न होते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, गिल क्राइस्ट का यह कथन है, क्योंकि वो कहते हैं कि अधिकार की उत्पत्ति का ये स्रोत है, अधिकार इस बात से उत्पन्न होते हैं कि व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी है, अतः उसको अधिकार प्राप्त होने चाहिए। तो चार नंबर विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक कथन अधिकारों के बारे में सही है? तो अधिकारों के बारे में कौन सा कथन सही है? अधिकार व्यक्तित्व सही नहीं है। देखिए बहुत ढंग से पढ़ना होता प्रश्न को। वे मात्र व्यक्तित्व के विकास को समृद्ध बनाते हैं, बिल्कुल बात सही है, अधिकार से व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास होता है। वह सामाजिक एकता को बढ़ाते हैं, बिल्कुल बात सही है, अधिकार समाज को एकजुट करते हैं। वह सामूहिक प्रगति को बढ़ाते हैं, अधिकारों के माध्यम से हम सब लोग प्रगति करते हैं। वह समाज से स्वतंत्र होते नहीं, अधिकार समाज के बाहर कोई अधिकार नहीं होता है। अधिकार को समाज से जोड़कर देखते हैं, समाज कल्याण के जो समर्थक सिद्धांत है, उपयोगितावादी जो सिद्धांत के समर्थक है, विधिक अधिकारों के जो समर्थक समाज है, तो वो सब समाज से स्वतंत्र अधिकारों की बात को हम स्वीकार नहीं कर सकते हैं। किस सिद्धांत के अंतर्गत यह माना गया है कि अधिकार किसी समाज की प्रथाओं और परंपराओं का परिष्कृत रूप है? ऐतिहासिक अधिकार जहां लिखा हुआ है वहां इसका उत्तर होगा, तो अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत। बड़ा सरल प्रश्न है। नैसर्गिक यानी प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत की एक आलोचना यह है, क्या आलोचना है? समाजीय हितों को व्यक्तिगत हितों से ऊपर रखता है, मानता है कि समाज में पूर्व अधिकार मौजूद है, बिल्कुल यही आलोचना है। प्राकृतिक अधिकार वाले क्या कहते हैं कि समाज से पूर्व अधिकार थे, राज्य और समाज की उत्पत्ति से पहले अधिकार थे। यह बात हम लोगों को पचती नहीं है, या इस आधार पर बहुत से लोग इसकी आलोचना करते हैं। बेंथम इसकी आलोचना करता, थॉमस पेन, आ, पेन नहीं, एडमंड बर्क इनकी आलोचना करता, और भी बहुत से लोग नारीवादी इसकी आलोचना करते हैं। बहुत से लोग आलोचना करते हैं कि अधिकार समाज से पूर्व नहीं थे, समाज की उत्पत्ति या समाज के बिना अधिकारों की हम कल्पना नहीं कर सकते हैं। बाकी आ, समाज हितों की व्यक्तिगत हितों से ऊपर रखता है, व्यक्ति के हित की बात यह करता है, बिल्कुल सही है, इसमें कोई ध्यान अधिकार संप्रभुता की नहीं, यही उत्तर सही रहेगा इसका सैंतीस में दो आप लोगों के।
उसके बाद में निम्नलिखित में से कौन से राजनीतिक अधिकार भारत में सिविल सेवक को उपलब्ध नहीं होते हैं? सिविल सेवक को कौन से अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं? क्या कोई सरकारी सिविल सेवक राजनीतिक विचार व्यक्त कर सकता है? नहीं, उसको तटस्थ रहना होता है। क्या राजनीतिक आंदोलन का समर्थन दे सकता है? नहीं, वो आ, ऐसा नहीं कर सकता। राजनीतिक दल को वित्तीय योगदान दे सकता है? नहीं दे सकता है। तो कौन से उसको उपलब्ध नहीं है? ये तीनों उपलब्ध नहीं है। राजनीतिक तथा राष्ट्रीय चुनाव में मतदान, मतदान तो करेगा, चाहे वो किसी भी पद पर है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसमें हो जाएगा कौन से प्राप्त नहीं है, ए बी सी प्राप्त नहीं है। मत देने का अधिकार हम सब लोगों को प्राप्त है। मानव अधिकारों की दूसरी पीढ़ी में निम्नलिखित में से किस अधिकार को शामिल नहीं किया गया? देखिए, मानव अधिकारों की पहली पीढ़ी में हम शामिल करते हैं राजनीतिक अधिकारों को, नागरिक अधिकार इसमें ले सकते हैं हम। दूसरी पीढ़ी में हम शामिल करते हैं सामाजिक और आर्थिक अधिकारों को, और तीसरी पीढ़ी में उपनिवेशीकृत जनता, उपनिवेशीकृत जनता, मूलवासियों के जो अधिकार है, सामूहिकता के जो अधिकार है, एकजुटता के अधिकार, वो इसमें हम लोग शामिल करते हैं। शिक्षा का अधिकार दूसरी पीढ़ी में आएगा क्योंकि सामाजिक अधिकार में हम इसको मान सकते हैं। स्वास्थ्य का अधिकार भी इसके अंतर्गत आएगा सामाजिक आर्थिक अधिकारों में। आवास का अधिकार भी रोटी कपड़ा मकान आर्थिक अधिकारों में आ जाएगा। तो उत्पीड़न और दासता से मुक्ति का अधिकार तीसरी पीढ़ी के अधिकारों में आएगा क्योंकि ये इससे संबंधित है, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन। बड़ा अच्छा प्रश्न है, कब पूछा गया था? नेट 2016 में। अगला, अधिकारों का विधिक सिद्धांत किस बात की मान्यता देता है? अधिकारों का विधिक सिद्धांत कहता है कि अधिकार राज्य की कृति है। अधिकार किसकी कृति है? अधिकार राज्य की कृति है। वो इस बात का समर्थन करते हैं। विधिक अधिकारों के समर्थक ये नहीं कहते कि अधिकार सुनिश्चित तथा स्थिर है, क्योंकि अधिकारों को बदला जा सकता है। सामाजिक चेतना लॉस्की कहता है, और सामाजिक चेतना जैसे जैसे बदलती है नए नए अधिकारों की मांग होती है, तो ये सही नहीं है। अधिकार राज्य से पूर्ववर्ती थे, प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत वाले कहते हैं कि अधिकार राज्य की उत्पत्ति से पहले के थे, ये तो उसकी आलोचना करते हैं। अधिकार नैसर्गिक है, ये कहते हैं अधिकार नैसर्गिक नहीं, अधिकार वैधानिक है, अधिकार विधि की देन है। बेंथम, बेंथम का कहना है कि अधिकार विधि वो केवल विधि का फल है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित है? सही कथन दे रखे हैं, कौन सा किसका है? प्रत्येक राज्य की पहचान उसके द्वारा पोषित अधिकारों से होती है। लॉक का कथन नहीं है, लॉस्की का कथन है। राज्य अधिकारों का सृजन नहीं करता बल्कि अधिकारों को मान्यता प्रदान करता है, यह भी कथन बेंथम का नहीं है। राज्य अधिकारों का सृजन नहीं करता बल्कि अधिकारों को मान्यता देता है। यह हम कह सकते हैं कि बोसांके से संबंधित कथन हो सकता है कि वो कहता है कि अधिकार व्यक्ति की वो मांग है जिसे समाज स्वीकार करता है, राज्य उसको लागू करता है। तो बल्कि अधिकारों को मान्यता देता है, लागू करता है, वो उसका निर्माता नहीं है राज्य।
अधिकार इच्छा संतुष्टि की शक्ति है, यह कथन बिल्कुल सही है। यह कथन इसलिए सही है क्योंकि थॉमस हॉब्स ने प्राकृतिक अधिकारों को प्राकृतिक शक्ति, जस्ट नेचुरल शब्द का प्रयोग किया है ताकि वो अपने जीवन के अधिकार की सुरक्षा कर सकता है। तो ये इसमें सुमेलित है। अधिकार इस तथ्य से जनित है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, ये मैकाइवर का कथन है, लॉस्की का कथन नहीं है। नीचे दो वक्तव्य दिए गए, एक को कथन और दूसरे को कारण कहा गया है। आइए देखते हैं। प्रत्येक राज्य को उसके अधिकारों की व्यवस्था के कारण जाना जाता। बिल्कुल बात सही है, लॉस्की ठीक ऐसी बात कहते हैं। तो यह कथन बिल्कुल सही है। किसी भी राज्य की पहचान उन अधिकारों से होती है, उन अधिकारों से होती है जिसकी वह पहचान करता है या जिसकी वो रक्षा करता है, जो उसको प्रदान करता है। बिल्कुल बात सही है, क्योंकि अधिकार सामाजिक जीवन की वह परिस्थितियां हैं जिसके बिना मनुष्य अपना सर्वोत्तम विकास नहीं कर सकता है। कथन और कारण दोनों सही है और सही व्याख्या भी है। कहीं प्रश्न रिपीट तो नहीं है, है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। अधिकारों पर बर्क और पेन का विवाद किस पर केंद्रित नहीं था? तो देखिए, बर्क का कहना था कि अधिकार है वो ऐतिहासिक है, बर्क का पेन का कहना था कि अधिकार प्राकृतिक है। तो अधिकारों के वास्तविक और काल्पनिक होने पर बर्क ने कहा कि प्राकृतिक अधिकार काल्पनिक है जबकि ऐतिहासिक अधिकार वास्तविक है, तो इस पर तो आधारित था ही है। यह भी हो गया अधिकारों का ऐतिहासिक और प्राकृतिक, ये तो मूल मुद्दा था ही, क्योंकि बर्क जो है ऐतिहासिक अधिकारों का समर्थक था और पेन प्राकृतिक अधिकारों का समर्थक था। संदर्भगत और सार्वभौमिक का भी था, बिल्कुल सब जगह पर आ, सभी पर लागू होने वाले अधिकारों को लेकर भी कि प्राकृतिक अधिकार मान्य है अथवा नहीं है, ऐतिहासिक अधिकार मान्य है कि नहीं, दोनों को लेकर विवाद था। लेकिन अधिकारों के आर्थिक और राजनीतिक होने पर यह विवाद नहीं था। इन अधिकारों का मुख्य विवाद था कि अधिकारों का स्रोत क्या है, अधिकारों का स्रोत प्राकृतिक है या अधिकारों का स्रोत परंपराएं, वंश, वंशानुगत, पीढ़ीधर जो व्यवस्था चली आ रही वो इसका स्रोत है, इसको लेकर बड़ा विवाद था। तो इसका उत्तर हो जाएगा चार। अपने कर्तव्य का पालन कीजिए, अधिकार आपको स्वयं ही मिल जाएंगे। ये इतना सरल और बढ़िया कथन तो महात्मा गांधी का ही हो सकता है। निम्नलिखित में से किस एक अधिकार को विधिक सामर्थ्य प्राप्त नहीं है? किस अधिकार को विधिक सामर्थ्य प्राप्त नहीं है कि जिसको न्यायालय में हम परिवर्तनीय नहीं करवा सकते, जिसको कानून की शक्ति से लागू नहीं किया जाता है। नैतिक अधिकारों के पीछे कोई विधिक सामर्थ्य प्राप्त नहीं होता। बाकी नागरिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है, राजनीतिक अधिकार है, ये हम लोगों को कानून के तहत प्राप्त होते हैं। अधिकारों, अधिकार सामाजिक जीवन की वह स्थितियां हैं जिसके अभाव में सामान्यतः कोई व्यक्ति अपना सर्वोत्तम विकास नहीं कर सकता है। लॉस्की का कथन है, किसी को पूछने की भी आवश्यकता नहीं है। जहां व्यक्तित्व के विकास की शब्दावली आ जाती है वहां वो कथन लॉस्की का हो जाता है। अधिकारों के कानूनी सिद्धांत की वकालत करने का श्रेय किसके पास में है? कानूनी जो वैधानिक अधिकारों का जो सिद्धांत था, हॉब्स उसकी शुरुआत करता, उसके बाद में बेंथम और लॉस्की इसके बहुत बड़े, बेंथम और ऑस्टिन, सॉरी लॉस्की समाज कल्याण उपयोगितावादी सिद्धांत के समर्थक थे, ऑस्टिन इसके बहुत बड़े समर्थक माने गए हैं।
रोको पाउंड्स जो है समाज कल्याण सिद्धांत के समर्थक है, जॉन लॉक प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत के समर्थक थे। तो ऑस्टिन है, बेंथम है, हॉब्स है, ये सब कानूनी सिद्धांत के समर्थक है। अधिकार इसलिए लागू किए जाते हैं क्योंकि वह अधिकार है, वह इसलिए नहीं कि उसे लागू किया गया है। ये तो प्राकृतिक अधिकार वाले बात ही कहेंगे कि क्योंकि वो अधिकार है, जन्म से ही उनको प्राप्त होते हैं, उससे व्यक्ति को अलग नहीं किया जा सकता। इस प्रकार की बातें प्राकृतिक अधिकार सिद्धांत के समर्थक कहते हैं। व्यक्ति का वह अधिकार जो उसे सहज ही प्राप्त है, जिससे उसे वंचित नहीं किया जा सकता है, न ही उसे स्थानांतरित किया जा सकता है, यह कथन किसका है? तो इस प्रकार के जो कथन हैं वो प्राकृतिक अधिकारों से संबंधित आएंगे कि व्यक्ति का वह अधिकार जो उसे सहज यानी सहजता से प्राप्त है, उसको किसी ने दिया नहीं है, ऐसे उसे वंचित भी नहीं किया जा सकता। जब किसी ने दिया ही नहीं वो अधिकार तो उसे छीनने वाला भी कोई नहीं है, नहीं उसे उससे अलग किया जा सकता, नहीं उसको स्थानांतरित किया जा सकता है। लॉक ने निम्न अधिकारों में से किसे प्राकृतिक अधिकारों की अवधारणा में सम्मिलित नहीं किया? बहुत सरल प्रश्न है, फिर भी मैंने लिया क्योंकि गलती यहां होती है। जीवन, संपत्ति और स्वतंत्रता के तीन प्राकृतिक अधिकार की जॉन लॉक बात करता है। किसी भी राज्य की पहचान उन अधिकारों से होती है जिसकी वह रक्षा करता है। यह कथन है आप लोगों के हेरोल्ड जे लॉस्की का। चार बार यह प्रश्न आ गया बाएं बाएं घूमकर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अधिकार प्रदान करने का सामाजिक हित से कोई संबंध नहीं है? बिल्कुल संबंध है। उपयोगितावादी सिद्धांत, समाज कल्याण के समर्थक सिद्धांत यही कहते हैं कि अधिकारों की जो कसौटी है वो उपयोगिता है। अधिकार समाज कल्याण से संबंधित होंगे, व्यक्ति के स्वार्थ से संबंधित अधिकार कभी भी नहीं हो सकते हैं। मनुष्य को सामाजिक हित के विरुद्ध कोई अधिकार नहीं दिए जा सकते हैं। यह कथन सही है काफी हद तक, क्योंकि अधिकार व्यक्ति की वह मांग है जिसे समाज स्वीकार करता है। समाज केवल नैतिक दावों को स्वीकार करेगा, समाज हित के दावों को स्वीकार करेगा। अधिकार ऐसे अधिकार नहीं हो सकते हैं जो यानी कि व्यक्ति मनुष्य के सामाजिक हित के विरुद्ध अधिकार नहीं हो सकते हैं। अधिकार व्यक्ति के हित से संबंधित होते हैं, सामाजिक हित से संबंधित होते हैं। अधिकार स्वार्थी दावे नहीं हो सकते, क्योंकि व्यक्ति की मांग स्वार्थी हो सकती, लेकिन समाज जिसको स्वीकृति देगा वो स्वार्थ को स्वीकृति कभी नहीं देगा। अधिकारों का स्वरूप समाज विरोधी नहीं हो सकता है, समाज के सहयोगी होता है। इसका उत्तर हो जाएगा ये वाला। हर राज्य की पहचान इस बात से होती है कि उसने किन अधिकारों को मान्यता दे रखी है। राज्य अधिकारों को जन्म नहीं देता बल्कि उन्हें मान्यता प्रदान करता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन भी आपके किसका है? लॉस्की का है। इनकी जहां उसने किन अधिकारों को मान्यता दे रखी है, व्यक्तित्व के विकास की बात आ जाती है। राज्य की पहचान उससे होती है कि उसने कौन से अधिकार दे रखे हैं। इस प्रकार के प्रश्नों का उत्तर हेरोल्ड जे लॉस्की है। तो हर राज्य की पहचान इस बात से होती है कि उसने किन अधिकारों को मान्यता दे रखी है। अब ये पूरा लंबा चौड़ा कथन है, उसमें ये चीजें भी शामिल है। आप यदि इतनी सी बात याद रख लोगे तो ऐसे प्रश्न आप लोगों के हल हो जाएंगे।
अगला, निम्नलिखित में से कौन अधिकारों के निर्देशात्मक सिद्धांत का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो निर्देशात्मक सिद्धांत का वर्णन यह कथन करता है, सीधा सीधा उत्तर बता देता हूं कि राज्य को एक लंबी ऐतिहासिक प्रक्रिया के उत्पाद के रूप में मानता है। हालांकि ठीक से इसका उत्तर मुझे कहीं मिला नहीं, लेकिन यह उत्तर आ, मान सकते हैं अपन, मैं कंफर्म नहीं हूं इस उत्तर को लेकर या इस प्रश्न को लेकर भी, पर मैंने रख लिया तो इसको हटाना उचित नहीं समझा। नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन कारण वाले प्रश्न है। अधिकार वास्तव में दावे हैं, लेकिन प्रत्येक दावा अधिकार नहीं है। अधिकार व्यक्ति की मांग है, व्यक्ति के दावे है, लेकिन प्रत्येक दावा अधिकार नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारे दावा, हमारे दावे हमारे स्वास्थ्य से जुड़े भी हो सकते हैं, दूसरे व्यक्ति के विरुद्ध भी हो सकते हैं, समाज के विरुद्ध भी हो सकते हैं, और ऐसे दावों को समाज कभी मान्यता नहीं देता है, क्योंकि एक दावा अधिकार नहीं है यदि उसे मान्यता नहीं दी गई है, यदि समाज ने उसको स्वीकार नहीं किया, उसको मान्यता नहीं दी है, तो वो अधिकार नहीं हो सकता है। अगर इसे लागू नहीं किया जाता है तो यह अधिकार नहीं है। कथन भी सही है, कारण भी सही है, और ये इसकी व्याख्या भी कर रहा है। राजनीतिक अधिकार किससे संबंधित है? राजनीतिक अधिकार है राज्य के मामलों में नागरिकों की भागीदारी। तो नागरिकों की भागीदारी कितनी है, इस बात से व्यक्ति के राजनीतिक अधिकारों को हम सम्मिलित करते हैं। तो राजनीतिक अधिकार राज्य के मामलों में नागरिक की भागीदारी से संबंधित है। व्यक्तिगत अधिकारों का कानूनी सिद्धांत किस पर आधारित है? क्या कानूनी सिद्धांत यह कहता है कि कानून अंधा है? नहीं। क्या वो कहता है कि मानव शक्ति का सिद्धांत है? नहीं। क्या वो कहता है कि राज्य की शक्ति के संदर्भ में अधिकारों का ही विवरण है? बिल्कुल ये बात करते हैं। यानी कि व्यक्तिगत अधिकारों का कानूनी सिद्धांत राज्य की शक्ति के संदर्भ में अधिकार की बात करता है कि राज्य ही वह शक्ति है जिसके द्वारा निर्मित कानून ही जो है अधिकार का रूप लेते हैं। कानूनी अधिकारों के सिद्धांत कानून द्वारा राज्य को कानून का आधार मानते हैं और राज्य कानूनों का निर्माण करता है और उसके कानूनों को लागू भी किया जाता है। पशु जीव की मूल बातें नहीं, ये भी नहीं है, इसका उत्तर हो जाएगा आप लोगों के राज्य की शक्ति के संदर्भ में अधिकारों का विवरण है। आजकल राजनीति की बेहतर समझ बहुत सी स्त्रियों में होती है, बिल्कुल होती है। और अभी 106वें संविधान संशोधन वर्ष 2023 के तहत लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं में भी महिलाओं के लिए एक आरक्षण का संविधान संशोधन कर दिया गया है, हालांकि लागू अभी नहीं हुआ है। तो आजकल राजनीति की बेहतर समझ बहुत सी महिलाओं में है, इसलिए या क्योंकि स्त्रियों के आरक्षण के प्रावधान से स्थानीय संस्थाओं में स्त्रियों की अच्छी संख्या मौजूदगी हुई है। 73 अमेंडमेंट और 74 अमेंडमेंट 1992 के तहत पंचायती राज संस्थाओं में और नगरीय संस्थाओं में, शहरी निकायों में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण कम से कम का प्रावधान किया गया, जिसके कारण लाखों की संख्या में महिला जनप्रतिनिधि के रूप में आगे आई है। कथन भी सही है, कारण भी सही है और व्याख्या भी सही है।
अंतिम प्रश्न आप लोगों के लिए दो कि समुदायवादी दृष्टिकोण के मुख्य प्रवर्तक कौन शामिल नहीं है। चूंकि समुदायवाद की बात हमने पहले कई बार की है, लेकिन यह प्रश्न छूट गया था, तो इसमें भी समुदायवादियों की चर्चा हो रही तो मुझे लगा कि यहां पर चर्चा हो जानी चाहिए। तो आप लोग जानते हैं कि माइकल वॉल्जर समुदायवाद से संबंधित है, जटिल समानता की बात करता है, मैकेंटायर भी समुदायवादी है। अब बात आती रॉबर्ट डेहल और रूसो में, तो रूसो समुदायवादी है। और रूसो समुदायवादी क्यों है? क्योंकि ये समुदाय की बात करता है, ये सामान्य इच्छा की बात करता है, और सामान्य इच्छा का सदस्य होकर ही, समुदाय का सदस्य होकर ही व्यक्ति अपने अधिकारों को प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार की बात रूसो कहता है। तो फिर इसका उत्तर हो जाएगा रॉबर्ट डेहल। अंतिम प्रश्न, प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत के समर्थन के अनुसार प्रकृति के द्वारा मनुष्यों को अधिकार प्रदत्त होते हैं। बिल्कुल प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत के समर्थक ये कहते हैं कि मनुष्य प्रकृति के द्वारा मनुष्यों को अधिकार प्रदत्त होते हैं, कारण मनुष्यों को समाज में इन अधिकारों से वंचित नहीं किया जा सकता है। प्रकृति के द्वारा मनुष्यों को अधिकार प्राप्त होते हैं, इसलिए मनुष्यों को समाज में इन अधिकारों से वंचित नहीं किया जा सकता है। कथन और कारण दोनों सही है और इसकी व्याख्या भी बिल्कुल सही है। तो ये थे आप लोगों के प्रश्न जिसके बारे में हम लोगों को चर्चा करनी थी। आ, आप लोगों का बहुत बहुत आभार कि आप हमसे जुड़े हुए हैं और मुझे लगता है इन प्रश्नों को हल करने के बाद आपको लग रहा होगा कि आपकी पढ़ाई काफी ठीक-ठाक चल रही है। नए टॉपिक के साथ अगली कक्षा में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, thank you very much.